Zaika India का यूट्यूब चैनल पर आज हम बनाएंगे Pizza. पिछली वीडियो में हमने आपके साथ homemade Pizza base की रेसिपी शेयर की थी, जिसे हमने बगैर ओवन के पैन में बनाया था। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो इसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और इसी homemade Pizza base का इस्तेमाल करके आज हम Pizza बनाएंगे, वो भी बगैर ओवन के पैन में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Pizza बनाने के लिए हमने यहाँ पर कुछ ingredients लिए हैं, जैसे कि Pizza base. तो हमने यहाँ पर ये homemade Pizza base लिया है, आप इसकी जगह radimate Pizza base भी ले सकते हैं। और हमने गाजर ली है जिसे लंबा काट लिया है, क्यूब्स में कटी हुई पनीर, शिमला मिर्च को भी हमने लंबा काटा है और टमाटर को भी। इसी के साथ हमने प्याज को स्लाइसिस में काट लिया है, थोड़ा सा पानी लिया है, Pizza sauce है और Tomato ketchup. इसी के साथ हमने लिया है Mozrellla cheese. आप यहाँ पर Mozrellla cheese की जगह processed cheese को ग्रेट करके भी ले सकते हैं। और हमने Chili flakes, Pizza seasoning और Oregano लिए हैं। हमने जो Pizza base लिया है वो छोटी साइज़ का है, आप मीडियम या फिर बड़ी साइज़ का भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम इस पर अच्छे से पानी अप्लाई कर देंगे ताकि ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। और अब हमें इस पर अप्लाई करना है Pizza sauce और चम्मच से इसे अच्छे से पूरे बेस पर अप्लाई कर देंगे। और अब हम इस पर अप्लाई करेंगे Tomato ketchup. Tomato ketchup यहाँ पर बिल्कुल optional है, आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो सॉस अप्लाई करने के बाद हम इस पर चीज़ की एक लेयर बना देंगे। अगर आपके पास processed cheese है तो आप उसे इस तरह से ग्रेट करके ऐड करें कि इसकी एक लेयर बन जाए। और अब हम इस पर ऐड करेंगे Paneer cubes. और अब हम इस पर एक एक करके सारे वेजिस ऐड करते रहेंगे। हमने यहाँ पर सारे वेजिस को लंबा काटा है, आप यहाँ पर शिमला मिर्च, प्याज को क्यूब्स में भी काट सकते हैं। और अपनी पसंद के हिसाब से आप इसमें टॉपिंग्स ऐड कर सकते हैं, जैसे कि कॉर्न, ऑलिव वगैरह। गाजर, शिमला मिर्च, पनीर और टमाटर हमने इस पर ऐड कर दिए हैं। और जो प्याज हमने स्लाइसिस में काट कर रखी है उसे हम इस तरह से खोल कर ऐड करेंगे। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप इस स्टेज पर थोड़ा सा नमक भी स्प्रिंकल कर सकते हैं। वैसे Pizza sauce में काफ़ी नमक होता है तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सारे वेजिस रखने के बाद हमें इस पर फिर से चीज़ ऐड कर देना है। फिर डालेंगे थोड़ा सा Oregano, Chili flakes और Pizza seasoning. अब ये सीखने के लिए बिल्कुल रेडी है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हम जिस पेन में Pizza को सेकने वाले हैं उसके नीचे हमने एक तवा रखा है। तो इस तरह से हमें नीचे तवा रख लेना है ताकि ये नीचे से जलेगा नहीं और बिल्कुल परफेक्ट हमारा Pizza बनकर तैयार होगा। और अब हमें पेन पर थोड़ा सा तेल अप्लाई कर लेना है। शुरुआत में हम गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे ताकि पेन और तवा अच्छे से गर्म हो जाए। और जब पेन अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और हमने जो Pizza रेडी करके रखा है उसे इसमें रख देंगे। इसे कवर करके लो फ्लेम पर तब तक सेकेंगे जब तक कि जो चीज़ है वो पूरी तरह मेल्ट ना हो जाए। तो इसे सेकते वक्त हमें गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है। और हमने इसे पाँच मिनट तक सेक लिया है और आप देख सकते हैं कि इसका सारा चीज़ मेल्ट हो गया है और हमारा एक Pizza बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे हम पेन में से निकाल लेंगे और इसी तरह बाकी के Pizza रेडी करके पेन को तेल से ग्रीस कर लेंगे और इसे सेकते वक्त हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और चीज़ के मेल्ट होने तक इसे सेकेंगे। तो यहाँ पर हमने टोटल चार Pizza बनाए हैं। homemade बेस का इस्तेमाल करके हमारा बना हुआ पेन Pizza बिल्कुल तैयार है। बगैर ओवन के भी ये बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हुआ है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।